दिल्ली में कामकाजू को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल एक्शन मोड में हैं केज्रिवाल ने मुख्यमंत्री आतिशी के साथ सड़कों का जायजा लिया वे दिल्ली में युद दस्तर बर काम कराने की तैयारी में है दिल्ली की सीम आतिसी आपके राश्टी सयोजग अर्विन के जिवाल और पूर्व उप मुख्यमंतरी मनी सिसोधिया सडक के स्तिधी का निरक्षड करने के लिए दिल्ली विर्षविद्याले के उत्तरी परिसर पहुंचे थे इस दोरान अर्विन के जिवाल ने कहा है कि अभी तक कुछ दिनों पहले भाजपा के एक नेता से मिला और मैंने उनसे पूछा कि मुझे गिरफतार करके क्या फाइदा हुआ तो उन्होंने बताया कि इससे दिल्ली सरकार डिरेल तो हो ही गई किंद्र सरकार दोरा मुझे गिरफतार करने का मकसद ही दिल्ली की जनता के कामों को रोकना था लेकिन दिल्ली वालों को मैं कहना चाता हूँ कि अब मैं बाहर आ गया हूँ और जनता के सभी रुके हुए काम तेजी से पूरे कराये जाएंगे के जिवाल ने काये कि उन्होंने मुझे जेल भीज कर दिल्ली के काम रोक दिये थे सडक भी खराब हो गई उनका यही मकसद था आज मैंने मुख्यमंत्री आतिसी के साथ दिल्ली युनिवरसिटी में एक सडक का डिरेक्षिन किया इस सडक को भी जल्दी ठीक किया जाएगा दिल्ली की बाकी सडकों को भी जल्दी ठीक कराया जाएगा अब मैं वापस आ गया हूँ दिल्ली के लोग चिंता ना करें दिल्ली के सभी रुके हुए काम पूरे कराया जाएगे बता दे कि इस से पहले सुप्रिम कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल को कथित अबकारी नीती घोटाला से जुड़े ब्रस्टाचार के मामले में बीते शुकरवार को जमानत दे दी थी जस्टिस सुरेकांत और न्यायमोरती उज्वल भुया की पीठ ने केजरिवाल को दस लाख रुपए के मुख्यल के और दो जमानत राशियों पर जमानत दी अदालत ने केजरिवाल को मामले के संबन में सारजनिक रूप से कोई टिपड़ी नहीं करने के निर्देश दी है जस्टिस भुया ने केजरिवाल को नियमित जमानत देने के संबन में न्यायमोरती सुरेकांत से सहमती जताई वहीं पीट ने अपने फैसले में कहा कि अपील करता कि गिरफतारी अवैद नहीं थी और जाच के आदेश से किसी भी ऐसे ब्यक्ति को गिरफतार करने में कोई बाधा प्रतीत नहीं होती है जो पहले से उस या अन्य मामले में हिरासत में हो जमारत के बाद आतिसी को दिल्ली का नया मुख्यमंत्री बनाए गया जो लगातार अवेक्षन में है और केंदर सरकार पर सवाल उठा रही है। वहीं ये भी बता दे कि दिल्ली विधानसभा में गुरुवार को दो द्योसी विसी सत्र की शुरुआत हो चुकी है। विधानसभा सत्र की शुरुवात के साथ ही एक बड़ी मिस्ची सॉल्व हो गई है कि अतिसी के सियम बनने के बाद अब विधानसभा में कौन कहा बैट रहा है ये भी सामने आ गया है। विधानसभा में पूर्व सियम के जिवाल के लिए कोई कूर्सी खाली नहीं चुड़ी गई है वही अतिसी अब पहली सीट पर बैट रही है के जिवाल को सीट नमबर 41 अवन टित किया गया है। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।